Hello everyone, this is Priya Verma, MPPSC 2017 rank 4। और मैंने आपके लिए अनअकैडमी पर economics के बहुत सारे 3 मार्कर्स डाल रखे हैं ऑलरेडी। तो अगर आपने वो लेसन्स नहीं देखे हैं तो पहले प्लीज़ उन्हें देख लीजिए और ये उसी का आगे का हम शुरू करेंगे 3 मार्कर्स में। तो आइए हम शुरू करते हैं।
हम देखते हैं आज आर्थिक वृद्धि के मापक। आर्थिक वृद्धि को मापने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट्स हम यूज करते हैं, तो अगर ये क्वेश्चन आपको 6 मार्कर में आता है तो आप उसमें भी लिख सकते हैं। ये जितने भी हम पढ़ेंगे GDP, GNP, NNP, national income and per capita income, तो ये जितना भी हम पढ़ेंगे तो ये आर्थिक वृद्धि के मापक होते हैं। मापने के लिए हम किसी भी इंस्ट्रूमेंट का यूज कर लेते हैं। और नॉर्मली अगर आपने सुना होगा तो ज्यादातर जो यूज में आता है वो है जीडीपी। जीडीपी के ऊपर बहुत ज्यादा बहस हमेशा चलती रहती है। ठीक है, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं जीडीपी क्या होता है। तो इसका फुल फॉर्म है gross domestic product. Gross domestic product मतलब ये होता है कि घरेलू सीमा के अंतर्गत एक वित्तीय वर्ष में, ठीक है, आपको दो चीज याद रखनी है इसमें इंपॉर्टेंट जो है, एक तो जो एक वित्तीय वर्ष और सेकंड घरेलू सीमा के अंतर्गत। ये दो चीज आपको याद रखनी है इसमें कि एक वित्तीय वर्ष में एक घरेलू सीमा के अंतर्गत जितना भी उत्पादन हुआ है उसका अंतिम वस्तु और सेवाओं का कुल मौद्रिक मूल्य, मौद्रिक मूल्य के अंदर उसका मापन करना। ठीक है, अंतिम वस्तुओं का मतलब ये है कि जो आखिरी में प्रोड्यूस हुई है, जैसे कि आपने मान लीजिए कपास उगाया, ठीक, अब उस कपास से आपने कपड़े बनाने हैं तो सूती वस्त्र बना दिए, ठीक है, तो अंतिम वस्तु आपकी सूती वस्त्र कहलाएगी, ना कि आपका कपास। ठीक है, तो अंतिम वस्तु और सेवाओं का मौद्रिक मूल्य लेंगे। घरेलू सीमा मतलब आपकी जो टेरिटरी है इंडिया की, अब उसके अंदर भले ही अपने स्वयं के जो यहाँ के निवासी हैं उन्होंने किया हो या फिर किसी विदेश से आकर किसी नागरिक ने किया हो यहाँ पर उत्पादन, तो वो हमारा जीडीपी के अंदर काउंट होगा। मतलब हमें एक तरीके से जो इंडिया की टेरिटरी है उसके अंदर जितना भी उत्पादन हुआ है वो देखना है। ठीक है, नेक्स्ट है जीएनपी, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। ठीक है, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट में दो चीज आपको याद रखनी है कि एक वित्तीय वर्ष में, मीन्स आपका जो वित्तीय वर्ष हमने जैसे कि जो डिसाइड किया है तो उसी के अकॉर्डिंग हम लेंगे, मतलब एक पर्टिकुलर ईयर ही लेंगे हम। ठीक है, हमारे यहाँ पर वित्तीय वर्ष क्या है आप सभी को पता होना चाहिए कि हमारे यहाँ पर 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक का वित्तीय वर्ष है, तो मतलब उस टाइम पीरियड में ही हम इसको काउंट करेंगे। तो सामान्य निवासी द्वारा घरेलू सीमा के अंदर और बाहर, ठीक है, ये डिफरेंस देख रहे हैं आप, यहाँ पर सिर्फ घरेलू सीमा के अंतर्गत था, यहाँ पर घरेलू सीमा के अंदर बाहर दोनों है। ठीक है, यहाँ पर सामान्य निवासी द्वारा, ठीक, हमारे यहाँ पर इंडिया के जो निवासी हैं वो चाहे तो इंडिया में करें काम या फिर किसी बाहर देश में जाकर काम करें, उसका जो अंतिम मूल्य, मौद्रिक अंतिम मूल्य रहेगा वस्तुओं और सेवाओं का, वो काउंट होता है जीएनपी में। ठीक है, ये बेसिक डिफरेंस आप याद रखिए। यहाँ पर आपको सिर्फ टेरिटरी लेनी है, जीडीपी में आपको सिर्फ टेरिटरी लेनी है, उस टेरिटरी में बाहर से कोई व्यक्ति भी आकर अगर काम कर रहा है तो वो भी काउंट करना है। ठीक, यहाँ पर आपको आपका निवासी लेना है जो आपके यहाँ रहता है, मतलब भारत में रहता है, और बाहर अगर वो काम कर रहा है तो भी क्योंकि वो निवासी हमारा है, पैसा हमारे देश में ही लाने वाला है, तो उसको जीएनपी के अंतर्गत ले लेते हैं। ठीक है, इसको निकालते कैसे हैं, तो जीडीपी काउंट करिए, उसके बाद ये इसका फॉर्मूला है प्लस एक्स माइनस एम। तो एक्स मतलब कि देशवासियों द्वारा विदेशों में अर्जित आय, हमारे जो देशवासियों ने विदेशों में अर्जित जो आय है उनकी, उसको तो हम ऐड कर देंगे, लेकिन कुछ बाहर से भी कुछ लोग हमारे यहाँ पर काम करने आते हैं विदेशों से भी, तो वो हमारे यहाँ पर जो अर्जित किया है उन्होंने, उसको हम माइनस कर देंगे। ठीक है, क्योंकि हमको सिर्फ हमारे यहाँ के निवासियों वाली ही आय चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट है एनएनपी। एनएनपी मतलब नेट नेशनल प्रोडक्ट। यहाँ पर हमने जीएनपी देखा था ग्रॉस, और जब हम इसमें से डेप्रिसिएशन माइनस कर देंगे, जो मूल ह्रास होता है उसको जब हम माइनस कर देंगे एनएनपी में से, सॉरी जीडीपी में से, तो जो वैल्यू निकलती है वो एनएनपी कहलाती है। तो इसमें आपको ज़्यादा कुछ याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि जीएनपी में से जब डेप्रिसिएशन रिड्यूस कर देंगे, माइनस कर देंगे, तो वो एनएनपी बन जाएगा। ठीक, नेशनल इनकम। नेशनल इनकम क्या होता है, तो एक वित्तीय वर्ष में उत्पादित अंतिम वस्तुओं सेवाओं का शुद्ध मूल्य योग और विदेशों से अर्जित शुद्ध आय भी इसमें शामिल रहती है। ठीक है, तो हमारे देश में जितना भी प्रोडक्शन किया है, जितना भी सेवाएं दी हैं, एक तो वो, और हमने जो विदेशों से आय प्राप्त की है या अर्जित की है, वो दोनों ही इसमें जोड़ी जाती है और इस तरीके से नेशनल इनकम बनाई जाती है। मतलब नेशनल में रहने वाले लोगों द्वारा खुद के देश में या तो अर्जित किया हो या फिर उन्होंने विदेशों से अर्जित किया है, तो उसको पूरा टोटल कर लेंगे तो वो नेशनल इनकम बन जाएगा। ठीक, प्रति व्यक्ति आय, देखिए प्रति व्यक्ति आय में जो एनएनपी होता है, ये जो होता है नेट नेशनल प्रोडक्ट, उसमें जब आप जनसंख्या को डिवाइड कर देते हैं, और ये जो एनएनपी होता है ये भी फैक्टर कॉस्ट पे होता है। ठीक है, तो उसमें से जब आप डिवाइड करते हैं जनसंख्या से, तो आपके यहाँ जितनी भी जनसंख्या है उससे डिवाइड कर देंगे तो एक व्यक्ति की आय आपको मिल जाएगी।
नेक्स्ट हम देख लेते हैं आर्थिक नियोजन। आर्थिक नियोजन क्या होता है? तो आर्थिक नियोजन से संबंधित मैं आपको पहले बता दूं कि आपको इसमें पूरे जो हमारे अभी तक के जितने प्लान्स बने हैं तो वो आपको पूरे पढ़ने हैं। उसके बाद आपको जो हमारा जो आयोग बना था वो भी आपको पढ़ना है, प्लानिंग कमीशन। उसके बाद अभी नीति आयोग बन गया है तो वो भी पढ़ना है। नीति आयोग और प्लानिंग कमीशन दोनों, योजना आयोग और नीति आयोग, इन दोनों में क्या डिफरेंस है, क्या कारण हो गया जिसकी वजह से योजना आयोग को खत्म कर दिया और नीति आयोग को चालू कर दिया, तो वो भी आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। और बाकी आर्थिक नियोजन के क्या लाभ हैं, क्या हानि होती हुई इससे, या जो भी हमने अभी तक चलाए, और स्पेशली आपको जो 12th 5 year plan है, 12th number वाला, वो आपको अभी पढ़ना है पूरा, उसमें क्या क्या प्रावधान किए गए हैं वो पूरा देखना पड़ेगा, ठीक है। तो हम आर्थिक नियोजन देखते हैं। आर्थिक संसाधनों का पूर्व मूल्यांकन करके पूर्व निर्धारित लक्ष्यों को निश्चित समय में प्राप्त करने हेतु संसाधनों का योजनाबद्ध उपयोग करना, ठीक है। अब आप इसको समझने की कोशिश कीजिए, इसको कितना कंसाइज में लिखा है, इतनी बड़ी सारी चीजों को बहुत शॉर्ट में लिखा है। आर्थिक संसाधनों का पूर्व मूल्यांकन करके जितने भी हमारे यहाँ पर हमारे देश में आर्थिक संसाधन कौन कौन से हैं उनका हमने मूल्यांकन करा। पूर्व निर्धारित लक्ष्यों को निश्चित समय में प्राप्त करना, फिर हमने पता कर लिया कि हमारे यहाँ पर कौन कौन से आर्थिक संसाधन है, ठीक है, उनका मूल्यांकन कर लिया। उसके बाद हमने कुछ लक्ष्य निर्धारित करे हैं कि हमें इस लक्ष्य तक जाना है, उस लक्ष्य को एक निश्चित समय में प्राप्त करना, जो कि हमारे यहाँ पर 5 ईयर होता है। तो निश्चित समय में प्राप्त करने के लिए संसाधनों का योजनाबद्ध उपयोग करना, जो भी योजना बनाई है उसको फिर उसके अकॉर्डिंग उपयोग करना संसाधनों को, तो इसे कहते हैं आर्थिक नियोजन। सब्सिडी, सब्सिडी क्या होता है? जब सरकार कुछ विशेष वर्गों को, ठीक है, सब्सिडी सभी को नहीं दी जाती है, सब्सिडी कुछ विशेष वर्गों को ही दी जाती है, जिसमें जो वंचित लोग हैं, गरीब या अन्य प्राथमिकता वाले क्षेत्र, जो आर्थिक लागत से कम कीमत पर वस्तु एवं सेवाओं की आपूर्ति करती है। जब सरकार किसी वंचित वर्ग को, या तो वो गरीब हो, वंचित हो, या फिर कोई प्राथमिक क्षेत्र हो जैसे कि कृषि, तो जब इन क्षेत्रों में सरकार जो भी लागत आई है उस लागत से भी कम मात्रा में या कम कीमत में वस्तु और सेवाओं की आपूर्ति कर दे, मान लो कि किसी वस्तु की कीमत आ रही है, आर्थिक लागत मतलब बेचने की कीमत नहीं, ये लागत आ रही है, 100 रुपए की लागत आ रही है। अब 100 रुपए में से आपको वो वस्तु सरकार दे रही है मान लो 70 रुपए में, 30 रुपए की आपको सब्सिडी मिल रही है। तो ये 30 रुपए की जो भरपाई सरकार को करनी पड़ती है, ये 30 रुपए कहलाते हैं सब्सिडी। ठीक है, तो ये आर्थिक लागत की क्षतिपूर्ति के लिए किया गया जो सरकारी व्यय होता है उसी को सब्सिडी कहते हैं। क्योंकि आपको कम में मिल रहा है इसका मतलब ये नहीं है कि पड़ ही उतने में रहा है सरकार को, आधा जो पैसा है जितना भी आपको सब्सिडी के रूप में मिल रहा है वो सरकार को देना पड़ता है। ठीक है, तो ये फॉर्मूले से भी आप याद कर सकते हो इसको, आर्थिक लागत माइनस निकासी मूल्य। और इस तरीके के फॉर्मूलो वाइज अगर आप लिखेंगे, प्रेजेंट करेंगे तो और अच्छे मार्क्स आपको मिल सकते हैं। NSSO, national sample survey organisation, ठीक है, ये कुछ राष्ट्रीय आय से संबंधित या फिर अलग अलग आंकड़ों से संबंधित कुछ आपके ऑर्गेनाइजेशंस रहेंगे जिनके बारे में पूछा जा सकता है। ठीक है, तो आपको 3-4 चीज़ें उसमें याद रखनी है। इस्टेब्लिश कब हुआ, हेडक्वार्टर कहाँ है और उसका उद्देश्य क्या है, ये 3 चीज़ें बस आपको याद रखनी है। तो ये 1950 में इस्टेब्लिश हुआ महालनोबिस समिति की अनुशंसा पर। ठीक है, जो महालनोबिस थे उन्होंने हमारा सेकेंड ईयर प्लान का भी योजना बनाया है। ठीक, सामाजिक, आर्थिक, औद्योगिक, सांख्यिकी, कृषि सांख्यिकी, खुदरा कीमतों से संबंधित जानकारी को एकत्र करता है ये। ठीक है, सभी सामाजिक, आर्थिक, औद्योगिक, सांख्यिकी, कृषि सांख्यिकी और खुदरा कीमतों से संबंधित जानकारी को ये एकत्रित करता है। ठीक है, सैंपल सर्वे है, आपको नाम से समझ आना चाहिए, ये सैंपल सर्वे करता है। तो अभी इसको भंग करने का फैसला लिया गया है। CSO, central statistical organisation, ठीक है, इसमें क्या है, राष्ट्रीय आय के आंकड़ों का संकलन, ये आपको याद रखना है। CSO राष्ट्रीय आय के आंकड़ों का संकलन, नियमित रूप से राष्ट्रीय आय के आंकड़ों का प्रकाशन, एक तो संकलन करेगा और प्रकाशन करेगा। ठीक है, तो ये भी महालनोबिस समिति के अनुशंसा पर इसको गठित किया गया है 1951 में, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, दिल्ली में। ठीक है, तो ये 3-4 चीजें आपको इसमें याद रखनी है और ये वाला इंपॉर्टेंट है क्योंकि राष्ट्रीय आय आपका टॉपिक है और ये राष्ट्रीय आय के आंकड़ों को ही संकलित करके फिर उसको प्रकाशित करता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम NSC, national statistical commission. ठीक है, 2006 में स्टेब्लिश हुआ था। रंगराजन आयोग ने इसकी अनुशंसा की थी, तो उनकी अनुशंसा को ध्यान में रखते हुए इसका गठन 2006 में किया गया। डाटा के संग्रह के संबंध में देश की सांख्यिकी एजेंसियों को जो समस्याएं आ रही है, जितनी भी एजेंसियां डाटा को एकत्रित करने के लिए कार्य कर रही है, अगर उन्हें किसी प्रकार की कोई समस्या आती है तो उस समस्याओं को समाधान करता है national statistical commission NSC। Next है ISI, Indian statistical institute. ये सबसे पहले गठित हुआ था 1931 में, कोलकाता में इसको गठित किया गया था और महालनोबिस जी ने इनकी स्थापना की है। ठीक है, तो ये वाला इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सबसे पहला था जो इस क्षेत्र में गठित किया गया था। तो सांख्यिकी एवं संबंधित विषयों में शिक्षण एवं अनुसंधान के लिए इसको गठित किया गया है। सांख्यिकी और उससे संबंधित जितने भी विषय हैं उसमें ये शिक्षा भी देता है और उसमें ये अनुसंधान भी करता है। तो ये कुछ ऑर्गेनाइजेशंस और कुछ अदर 3 मार्कर्स है जो कि आपके लिए इम्पोर्टेंट है, तो इनको आप याद रखिएगा।